लोग उन लोगों की तरफ जादा अट्रैक्ट होते हैं जो उने तो ये लोगों के साथ जोड़ने में आपकी मदद करता है हेलो ब्रेन बुक आर्मी, स्वागत है आपका ब्रेन बुक चैनल में जहां पर आप देख सकते हैं कम्प्लीट बुक समरीज आज मैं आपके लिए एक FBI एजेंट जैक शेफर और मार्विल कैलिंस की बुक देलाइक स्विच की कम्प्लीट बुक समरी लेकर आया हूँ देलाइक स्विच बुक में उन सभी टूल्स और टेकनीक्स के बारे में बताया गया है जिनकी मदद से आप किसी से भी दोस्ती कर सकते हैं चाहे आप सेल्स का काम कर रही हों, किसी डेट पर गए हों या फिर कोई जॉब इंटरव्यू दे रही हों इस बुक में उन ट्रिक्स के बारे में भी बताया गया है जिसे FBI सालों से जासूसों और इंफॉर्मेंट्स यानी मुखबिरों को अपने जाल में फसाने के लिए इस्तमाल करती आई है और जिनकी मदद से आप ये जानेंगे कि कैसे आप किसी को भी इंफुलेंस और अट्रैक्ट कर सकते हैं और कैसे आप लोगों का दिल जीच सकते हैं साथ ही साथ आप ये भी जानेंगे कि फर्स्ट इंप्रेशन को बहतर करने के लिए रिलेशन्शिप को लंबे समय तक बनाए रखने के लिए और दूसरों के बिहेवियर को समझने के लिए कौन सी चीज़ें जरूरी हैं दोस्तों इससे पहले कि आप इस वीडियो में बताई जा रही अनमोल जानकारी में खो जाएं मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके अपने चैनल ब्रेन बुक पर मैं आपके लिए लाइफ चेंजिंग और इंस्पाइरिंग बुक्स की कंप्लीट बुक समरीज लेकर आता हूँ तो अगर आपने अभी तक ब्रेन बुक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल बटन भी दबा दें ताकि आप देख सकें इन वीडियो को सबसे पहले इस वीडियो के एंड में मैं बताये गए सभी इंपोर्टन बातों को शौट में दोबारा दोहराऊंगा ताकि इस वीडियो में बताई गई बातें आपको असानी से याद रहें तो इस वीडियो को अन तक देखना मत भूलेगा तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले चैप अगर आप चाहते हैं कि कोई आपको पसंद करे तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए जादतर लोगों की सलाश शायद ये होगी कि आप जैसे हैं वैसे रहें लेकिन राइटर इस बात से सहमत नहीं है उनका कहना है कि सिर्फ जेन्वन होने के अलावा पसंद करने के लि तीसरा डूरेशन और चौथा इंटेंसिटी अगर आप चाहते हैं कि कोई आपको पसंद करे तो इसका पहला स्टेप है कि अक्सर उस इनसान के आसपास होना जिसे आप चाहते हैं कि वो आपको पसंद करे इस step में proximity और frequency के formula का एक साथ इस्तमाल करें उनके एक दूसरे को पसंद करने के chances बहुत जादा होते हैं इसलिए जितना जादा हो सके उस इनसान के आसपास रहने की कोशिश करें जिसे आप impress करना चाहते हैं राइटर ने हमें यहां एक real life story की मदद से friendship formula को समझाने की कोशिश की है चाल्स नाम का एक FBI agent था जिसे सीगल नाम के एक foreign diplomat के साथ दोस्ती करने के लिए कहा गया ताकि उसे अमेरिका के लिए दूसरे देशों की जासूसी करने के लिए राजी किया जा सके इसके लिए चाल्स सबसे पहले proximity और frequency formula का इस्तमाल करके उस grocery store तक हर दिन सीगल को follow करने लगा जहां सीगल अकसर जाया करता था ताकि वो लोग हर दिन एक ही environment में time बिता सके साथ ही साथ चाल्स ये भी कोशिश करता था कि सीगल का ध्यान बार बार उसकी तरफ जाये ताकि वो familiar यानि जाना पहचाना लगने लगे इसके बाद अगला कदम था duration और intensity के formula को इस्तमाल करना duration बहुत important है जितना जादा time आप किसी के साथ बिताएंगे उतना ही आप उन्हें खुद को पसंद करने के लिए influence कर पाएंगे duration के formula का इस्तमाल करके चाल्स सीगल के आसपास जादा time बिताने लगा साथ ही साथ intensity के formula को use करते हुए चाल्स सीगल को अपनी बातों और विचारों से impress करने लगा और psychologically सीगल के दिमाग में friendship के signal भेजने लगा इस तरहां सीगल चाल्स की तरफ काफी उत्सुक हो गया और उसमें interest लेने लगा और जब तक चाल्स सीगल को ये बताता कि वो एक FBI agent है तब तक सीगल चाल्स से impress हो चुका था और उसका दोस्त बन चुका था और इसी वज़े से वो जासूस बनने के लिए भी राजी हो गया दे लाइक स्विच के इस friendship formula का इस्तमाल करके आप आसानी से दोस्त बना सकते हैं और साथ ही साथ अपने जीवन में अच्छे relationship भी बना सकते हैं जुगनू और इंसानों में कोई खास समानता नहीं है लेकिन एक खास गुण है जो दोनों में पाया जाता है जैसे कि जुगनू अपने पार्टनर्स को attract करने के लिए बार बार जादा तेजी से जगमगाते हैं उसी तरह से इनसान दूसरों की positive attention पाने के लिए अपनी पलकों को बार बार जपकते हैं पलकों का बार बार उपर नीचे होना एक non-verbal यानी बेना कहे जाने वाला एक संकेत है जो second के एक बटा 6 हिसे तक ही रहता है ये इस बात को दर्शाता है कि आप सामने वाले को नुकसान नहीं पहुचाना चाहते हैं और ये दोस्ती और सुरक्षा का एक संकेत है जब भी कोई आपको देखकर अपनी पलके बार बार जपकाए इसका मतलब है कि वो आपसे दोस्ती करना चाहता है और वो आपके लिए कोई खत्रा नहीं है इसके साथ साथ आप दूसरे non-verbal संकेतों का भी इस्तमाल कर सकते हैं दूसरा non-verbal संकेत है सर का किसी एक और जुकाना किसी को देखकर सर को हलका दाई या बाई और जुकाना एक friendly gesture है दरसल इसके पीछे एक scientific कारण भी है जब भी आप अपने सिर को किसी एक और जुकाते हैं तो आपकी गर्दन की carotid arteries exposed हो जाती हैं जिससे आपके दिमाग में जादा oxygenated blood पहुँचता है हम लोग unconsciously या अंजाने में इन arteries को सिर्फ उन लोगों के सामने expose करते हैं जिन से हम दोस्ती करना चाहते हैं और जो हमारे ले किसी तरह का खत्रा नहीं होते ये बात research से साबित हो चुकी है कि जो लोग किसी से बात करते हुए अपने सर को सीधा रखने के बजाए किसी एक और हलका जुका कर बात करते हैं उन्हें जादा मिलनसार, honest और दयालू माना जाता है अगला powerful non-verbal संकेत है एक genuine smile एक हस्तेवे चहरे को जादा पसंद किया जाता है और लोग उसकी तरफ जादा attract होते हैं smile या मुस्कराहट एक समाजिक संकेत है जो friendliness को दर्शाता है इसके अलावा जब भी आप मुस्कुराते हैं आपके शरीर में endorphin hormones release होता है जिससे आपको अच्छा महसूस होता है साथ ही साथ अगर कोई आप से मुस्कुरा कर बात करे तो उसकी तरफ ना मुस्कुराना बहुत ही मुश्किल होता है एक genuine smile सामने वाले को अच्छा महसूस कराती है एक और टेकनीक है जिसे mirroring टेकनीक कहा जाता है mirroring एक बहुत ही अच्छा nonverbal संकेत है जो friendship करना आसान और effective बना देता है जब भी आप किसी से मिलें तो सामने वाले की body language की नकल करने की कोशिश करें जैसे कि अगर बात करते वे वो अपने हाथों को मोड लेते हैं तो आप भी अपने हाथों को मोड लें इस बात पर ध्यान दे कि सामने वाला इंसान किस तरह से खड़ा या बैठा है आप भी उसी तरह से खड़े होने या बैठने की कोशिश करें इन सभी nonverbal संकेतों का इस्तमाल करके आप ज़ादा likable बन सकते हैं और किसी से भी आसानी से दोस्ती कर सकते हैं साथ ही साथ दूसरे लोगों में इन संकेतों पर ध्यान दे कर आप ये भी पता लगा सकते हैं कि कोई आपकी तरफ attracted है या नहीं पिछले चैप्टर में आपने जाना कि किस तरह आप nonverbal संकेतों का इस्तमाल करके एक positive relationship की शुरुवात कर सकते हैं अब हम जानते हैं कि verbal यानी बाचीत का मौक आने पर हम किस तरह सामने वाले इनसान को impress कर सकते हैं दोस्ती का एक golden rule है जो ये कहता है कि अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको पसंद करें तो लोगों को उनके बारे में अच्छा महसूस करवाएं राइटर ये भी कहते हैं कि ये बात किसी भी relationship को successful बनाने के लिए सबसे जादा important है आईए जानते हैं कि ये rule किस तरह से काम करता है लोग उन लोगों की तरफ जादा attract होते हैं जो उने खुश रखते हैं और उने अपने बारे में अच्छा feel करवाते हैं क्योंकि बदले में सामने वाला इंसान भी इस positive feeling को वापस देना चाहता है example के तोर पर एक बार राइटर जैक को flight से कहीं जाना था और उन्हें economy class की beach की seat मिली जो उन्हें पसंद नहीं थी इसके लिए उन्होंने अपने friendship skill को अजमाने की कोशिश की और ticket agent से बात करने लगे बाचीत के दौरान उन्होंने खुद के बारे में बहुत ही कम बात की और उन्होंने ticket agent को जादा से जादा बात करने का मौका दिया वो बड़े ही ध्यान से उसकी बाते सुनते रहे और उसकी बातों में दिल्चस्पी लेने लगे इस बाचीत के दौरान राइटर ने ticket agent को उसके बारे में बहुत ही अच्छा महसूस करवाया उन्होंने उसके काम की तारीफ की कुछ देर बाद जब राइटर की फ्लाइट के जाने का टाइम हो गया और राइटर जब वहां से जाने लगे तभी ticket agent ने उन्हें बुला कर उनके economy class के ticket को business class के ticket में बदल दिया दिल्चस्प बात ये थी कि अपनी बाचीत के दौरान राइटर ने एक बार भी ticket agent से अपनी ticket को बदलने की बात नहीं की थी वो जादातर टाइम सिर्फ उसके बारे में और उसकी life के बारे में बाते करते रहे और अपनी बातों के जरिये उसे positive feel करवाते रहे इसलिए अगर आप भी किसी से friendship करना चाहते हैं तो लोगों को उनके बारे में अच्छा feel करवाएं और उनकी तारीफ करें दूसरों से बाते करते समय उनकी बातों को धियान से सुने और उनके बारे में जादा से जादा जानने की कोशिश करें अंग्रेजी में कहावत है कि always treat others the way you would like to be treated यानि कि हमेशा दूसरों से उसी तरह का बरताव करें जैसा बरताव आप खुद के लिए चाहते हैं दोस्तों, ब्रेन बुक चैनल पर हमारी सोच है कि हम आपके साथ लाइफ चेंजिंग बुक्स की समरी शेयर कर आपकी लाइफ में पॉजिटिव बदलाव ला सकें हमारी इसी सोच को पूरा करने के लिए कुकु FM जो कि इंडिया का एक लीडिंग आडियो बुक प्लैटफॉर्म है ने आपके लिए स्पेशल 50% डिसकाउंट का उभार दिया है इस एप की सालाना सब्सक्रिप्शन 399 रुपई है पर अगर आप बीबी 50 कोड को यूज करते हैं तो आपको मिलेगा 50% डिसकाउंट यानि की अब आपकी सालाना सब्सक्रिप्शन सिर्फ 199 रुपई की होगी जो की रोज के एक रुपई से भी कम है आडियो बुक्स ना सिर्फ हमारा टाइम बचाती हैं बलकि कुकु एफम पर आपको मिलती हैं 1000 से भी जादा बुक समरीज, इंस्पिरेशनल बायग्राफीज और भी बहुत कुछ वो भी सिर्फ एक बुक की कीमत में और यही नहीं ये आडियो बुक्स आप अपनी रीजनल बदलाव लाएं याद रखें ये 50% डिसकाउंट केवल पहले 250 यूजर्स के लिए हैं तो देर मत कीजिए और इस स्पेशल BB50 डिसकाउंट कोट का फाइदा उठा कर अपनी लाइफ में एक पॉजटिव बदलाव लाएं आप डिस्क्रिप्शन में दिये हुए लिंक पर ज तो ये लोगों के साथ जुड़ने में आपकी मदद करता है इसमें से एक लाव है तो लाव सिमिलारिटी जिसके अनुसार जिन लोगों के बिलीव और थाट्स एक जैसे होते हैं वो अक्सर दोस्त बन जाते हैं ये लाव इसलिए काम करता है क्योंकि जब दो लोगों के बि लोगों में similarity ढून सकते हैं, जिनके साथ आप अच्छे relationship बनाना चाहते हैं। जैसे कि अगर सामने वाले इंसान ने किसी sports team की t-shirt पहनी हो, तो इस बात की ज़्यादा संभावना है कि वो उसकी favorite team होगी। इसलिए आप उससे उसकी favorite team या sports के बारे में बात कर सकते हैं। इससे वो आपसे बात करने में और ज़्यादा interest दिखाएगा। तो अगर जब भी आपको किसी भी तरह की similarity नजर आए, तो ज़्यादा से ज़्यादा उस चीज़ से related बाते करें। और ऐसे topic को avoid करें जिसमें सामने वाले का कोई भी interest ना हो। दूसरा law है law of curiosity जो ये कहता है कि जब आप किसी इनसान में curiosity यानि उतसुकता दिखाते हैं, तो वो इनसान अपने आप ही आप में interested हो जाता है। Curiosity हम इनसानों का एक universal गुन है। इसलिए ये दूसरों के ध्यान को attract करने में बहुत जादा effective होता है। जब आप कुछ इस तरह से behave करते हैं जिससे दूसरे लोगों में curiosity पैदा हो। तो इस बात के बहुत जादा chances होते हैं कि वो लोग अपनी curiosity मिटाने के लिए आप से बात करना चाहें। इसे curiosity hook कहा जाता है। तीसरा law है the law of reciprocity जो ये कहता है कि जब आप किसी को कुछ देते हैं या किसी के लिए कुछ करते हैं तो बदले में सामने वाला इंसान भी आप के लिए कुछ करने की इच्छा रखता है। जैसे कि अगर आप किसी को impress करना चाहते हैं और आप किसी भी तरहां से उसकी help करें या कोई favor करें तो अगर सामने वाला इंसान आपको thank you कहे तो जवाब में you are welcome कहने की जगा उनसे बस इतना कहें कि मैं जानता हूँ कि अगर आप मेरी जगा होते तो आप भी मेरे लिए यह करते इस तरहां से आप सामने वाले के दिमाग में reciprocity की feeling को trigger कर देते हैं चैप्टर फाइव speaking the language of friendship राइटर कहते हैं कि अगर आप किसी से दोस्ती करना चाहते हैं तो आपको इन चार चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए जिसे short में वो love कहते हैं यानि कि listen, observe, vocalize और empathize पहला listen, सबसे पहले आपको दूसरों की बातों को बड़े ही ध्यान से सुनना होगा, जैसे कि अगर आप किसी से कोई बात करते हैं या कोई story सुनाते हैं और सामने वाला आपकी बातों पर ध्यान नहीं देता या आधे अधूरे मन से आपकी बाते सुनता है, तो ऐसे में आपको बहुत ही बुरा महसूस होगा, दरसल जब आप किसी से बात करते हैं तो आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि सामने वाला इंसान आपकी बाते ध्यान से सुन रहा है या नहीं, इसलिए जब भी कोई आप से बात करे तो हमेशा उसकी बातों को ध्यान से सुने, उसके साथ आई कॉंटेक्ट बनाएं और उसे कभी भी बीच में ना टोकें, दूसरा अब्जर्व, सामने वाले इंसान के नौन वर्बल सिगनल्स और बॉडी लेंग्विज को अब्जर्व करने की कोशिश करें, जैसे कि पीछे की और जुक कर बात करना, पैरों को एक दूसरे पर च शायद आप खुद के बारे में जादा बात कर रहे हैं, इसलिए जब भी ऐसा हो, तो तुरंत अपनी बाचीत को एक ऐसे टॉपिक की तरफ मोड़ दें, जिसमें सामने वाले इंसान का इंटरेस्ट हो, तीसरा वोकलाइज, तीसरी चीज ये है कि बाचीत के दौरान हमेशा अपनी आवाज की टोन पर धियान दें, कभी भी तेज आवाज में या चीह कर बात ना करें, आपकी आवाज की टोन और स्पीड आपकी बाचीत को और ज़्यादा इंटरेस्टिंग या मुश्किल बना सकती है, जैसे कि जवाब धीरे धीरे धीमी गती से बात करते हैं, तो तो ये एक friendly gesture को दर्शाती है वहीं जब आप जोर-जोर से और तेजी से बात करते हैं तो ये एक dominance gesture को दर्शाती है चौथा empathize अंत में दूसरों से बात करते वक्त सामने वाले को ये महसूस होने दें कि आप उनकी बातों को और उनकी बातों के पीछे की feelings को समझ सकते हैं साथ ही साथ बातचीत के दौरान आप लोगों से अपनी बातचीत से related topic पर भी सवाल करें इस से आपकी बातचीत और ज़्यादा engaging हो जाएगी empathy, friendship करने का एक बहुत ही powerful tool है जब आप empathy के साथ बात करते हैं तो सामने वाले को ऐसा लगता है कि आप उनकी बातों पर ध्यान दे रहे हैं और ये चीज आपके friendship को और ज़्यादा develop करने में मदद करती है chapter 6, building closeness दोस्ती करने के लिए और रिष्टों को निभाने के लिए एक खास तरह की bonding agent की ज़रूरत होती है जिसे रेपो कहा जाता है जिसका मतलब है एक close relationship जब आप किसी दूसरे इंसान के साथ connect होते हैं तो रेपो ही वो चीज है जिसके आधार पर आपका relationship आगे बढ़ता है अगर आप दोस्त बनाना चाहते हैं तो ये आपकी responsibility है कि आप एक रेपो बनाने की कोशिश करें किसी के साथ रेपो बनाना वैसा ही है जैसा उसके साथ connection बनाना एक बार जब आप ऐसा कर लेते हैं तो फिर आप दूसरों का विश्वाश हासिल कर लेते हैं और उनकी life के बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं सामने वाले की body language की mirroring या नकल करना रेपो बनाने का बहुत ही अच्छा तरीका है इसके अलावा mirroring के जरीए आप इस बात की भी जाच कर सकते हैं कि सामने वाले इंसान के उपर आपका रेपो बन चुका है या नहीं open body language और दोस्ताना अंदाज अच्छे तालमेल को दर्शाता है वहीं उसका उल्टा खराब तालमेल नहीं बलकि close posture और interest की कमी है इसी तरह आगया पीछे जुक कर बात करना अच्छे और बुरे रेपो के संकेत है जब लोग दूसरों के साथ comfortable महसूस नहीं करते तो वो अपने बीच एक barrier या रुकावट लाने की कोशिश करते हैं जैसे कि बात करते हुए पैरों को मोड लेना, हाथों को बांध लेना, इधर उधर देखना वहीं जब लोग एक दूसरे के साथ comfortable होते हैं तो वो खुल कर open posture के साथ बात करते हैं चाहे कोई relationship long term के लिए हो या फिर short term के लिए, दोनों एक ही तरीके से आगे बढ़ते हैं राइटर कहते हैं कि एक अच्छे relationship के लिए चार चीजों की जरूरत होती है जिसे short में वो care कहते हैं जहां C. Compassion A. Active Listening R. Reinforcement E. Empathy होते हैं पहला, Compassion किसी relationship में जब सब कुछ अच्छा चल रहा हो तो उसे निभाना बहुत आसान होता है लेकिन जब किसी relationship में किसी तरह की problem हो तब उसकी देखभाल करना बहुत जरूरी है हर दिन बस छोटे छोटे काम करके आप अपने partner को एहसास दिला सकते हैं कि आप उनकी care करते हैं जैसे की काम में उनकी मदद करना, जरूरत के वक्त उनके साथ मौजूद होना, उनके लिए कुछ special करना या फिर कुछ और नहीं तो कम से कम अपने partner को genuine compliment देना, आपके partner को खुशी दे सकता है जब भी आप किसी को compliment देते हैं या उसकी तारीफ करते हैं तो कुछ दिनों बात आप भले ही इस बात को भूल जाएं लेकिन सामने वाले इनसान को ये बात लंबे समय तक याद रहती है दूसरा active listening, किसी long term relationship में communication या बातचित का बहुत ही एहम रोल है इसके लिए जरूरी है कि आप अपने partner की बात ध्यान से सुने जब आप अपने partner की बात ध्यान से सुनते हैं तो आप उनकी जरूरतों को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और ये भी जान पाते हैं कि उन्हें कब कैसा feel होता है वहीं दूसरी और अगर आपका relationship भले ही कई साल पुराना है लेकिन अगर आप अपने partner की बातों पर ध्यान नहीं देते तो आप उनकी feelings और emotions को कभी भी ढंक से समझ नहीं पाएंगे तीसरा reinforcement जब भी आपका partner को चच्छा करें तो उसकी तारीफ जरूर करें इसके बाद कोशिश करें कि आप कभी भी अपने partner का birthday या अपनी anniversary के बारे में ना भूलें उन्हें हमेशा वही gift दें जिनकी उनको जरूरत हो या जो उन्हें पसंद हो अगर आप ऐसा gift देंगे जो उन्हें नहीं चाहिए बले ही आपका gift कितना ही महंगा क्यों ना हो आपके partner के लिए ये gift बेकार ही होगा इसके अलावा अपने partner को decision लेने के लिए encourage करें खासकर उन decisions में अपने partner को जरूर शामिल करें जिसका असर आप दोनों की life पर पढ़ता हो चौथा empathy empathy केर का आखरी और बहुत जरूरी हिस्सा है ये समझने की कोशिश करना कि आपका partner कैसा feel कर रहा है और आप कैसे उसकी care कर सकते हैं तो ये एक अच्छे relationship को बनाए रखने के लिए बहुत जरूरी है इसके अलावा आपस में कोई problem होने पर हमेशा situation को सामने वाले के नजरिये से भी देखने की कोशिश करें इस तरह से आप कभी भी गलत decision नहीं ले पाएंगे चैप्टर 8 आज के टाइम में दोस्त बनाने में इंटरनेट का बहुत ही एहम रोल है लेकिन ध्यान देने वाली बात ये भी है कि इंटरनेट पर बनने वाले सभी दोस्त असल नहीं होते एक इंटरोवर्ट यानी कम बात करने वाले और शर्मीले लोगों के लिए social networking sites एक वरदान की तरहा है क्योंके social networking sites पर वो आसानी से अंजान लोगों से भी बात कर सकते हैं और दोस्ती कर सकते हैं वहाँ उन्हें किसी के rejection का डर नहीं होता और उन्हें सामने वालों की बातों का जवाब देने का time भी मिल जाता है law of similarity डिजिटल वर्ल्ड में बहुत अच्छे से काम करता है उन्हें के साथ जुड़ना और उनसे दोस्ती करना आज से पहले इतना आसान कभी नहीं था internet ने दोस्ती करने और relationship बनाने की definition ही बदल दी है relationship बनाने के लिए internet एक बहुत ही अच्छा टूल है लेकिन इसके कुछ नुकसान भी है internet पर नए दोस्त बनाने से पहले आपको इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि आप अपनी privacy को कैसे बचाएंगे internet पर आपके द्वारा पोस्त की गई जाने वाली चीजों का future में आपके खिलाफ इस्तमाल किया जा सकता है इसलिए ऐसा कुछ भी पोस्त ना करें जिसकी वज़े से आगे चल कर आपको पच्चताना पड़े इस बात का भी ध्यान रखें कि internet पर चीज़ें जैसी दिखती हैं वो अकसर वैसी नहीं होती ऐसे बहुत सारे ठग और जालसाज लोग ऑनलाइन अपने शिकार की तलाश में रहते हैं इसलिए किसी भी तरह की problem से बचने के लिए internet का इस्तमाल बहुत ही साबधानी से करें तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि इस वीडियो के अंत में मैं बताये गए सभी important points को दोबारा दोहराऊंगा तो चलिए सारी important बातों पर एक बार फिर से नजर डाल लेते हैं किसी भी इनसान से दोस्ती करने के लिए friendship formula यानी proximity, frequency, duration और intensity का इस्तमाल करें non-verbal संकेतों जैसे mirroring या genuine smile के जरिये आप आसानी से लोगों से दोस्ती कर सकते हैं friendship का एक golden rule है जो ये कहता है कि अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको पसंद करें तो लोगों को उनके बारे में अच्छा feel करवाएं लोगों के साथ जोडने के लिए law of attraction यानी की law of similarity, law of curiosity और law of reciprocity का इस्तमाल करना ना भूलें जब भी कोई आप से बात करें तो हमेशा उसकी बातों को ध्यान से सुनें उसके साथ eye contact बनाएं और उसे कभी भी बीच में ना टोकें अगर आप दोस्त बनाना चाहते हैं तो ये आपकी responsibility है कि आप एक रैपो बनाने की कोशिश करें अपने relationship को अच्छा बनाए रखने के लिए अपने partner की तारीफ करें छोटे छोटे कामों में उनकी मदद करें उनकी बातें ध्यान से सुनें और उनकी feelings को समझने की कोशिश करें तो दोस्तो मुझे उमीद है कि आपको the like switch book पर बना ये वीडियो पसंद आया होगा मैं जल्दी आपके लिए एक नया life changing वीडियो ले कराऊंगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में आपका समय शुब हो